ये गाइज आप सब्सक्राइब का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे यूटूब चैनल में जैसा कि मैंने आप सब्सक्राइब का था कि टीचर लोगों से बात चर लई है जैसे ही मॉस्ट भी भी कोशन रेडिक कर देते हैं तो आपके सामने मैं वीडियो लेकर आ जाऊं आपका 80-90 परसंट कोशन इसी गिस से आएगा दोस्टो ठीक है कि हर सब्सक्राइब के परफेसर मेरे पास उन्होंने ही कोशन सेट कर मुझे दिया है दोस्टो ठीक है तो मैं वीडियो सुट करा कोई भी दिक्कत हो रहा है तो मेरा वाट्सन नमर आप सो जानती है उस पर भ ठीक है तो कोशन क्या है जो कि फॉस्ट में कोशन जो कि हमने लिखा है कोशन में दिया हुआ है बलवन की उपलब्दियों पर परकास डाले अगर आप चाहते हैं इसका उतर भी मैं बता दूं तो नीचे कमेंट पकरिए ठीक है दोस्तो जैसा कि मैंने एक पोश्ट डाला थ सर सिर्फ कोशन बता देजिए हम एंसर ढूंड लेंगे तो सिर्फ हम इसमें टॉप फाइब कोशन का आपको देने वाले हैं तो ठीक है तो कोशन वन था क्या था कोशन वन में बलवन की उपलब्दियों पर परकास डाले दो नंबर कोशन में दिया हुआ है 1526 इसमी में हु सभाओ का व्रण की ठीक है तीन नमबर कोशन में दिया गए दोस्तों दोस्तों मध्यकालेन भारतिय इतिहास के अधियन के साहितिया स्रोतों का विवेचना करना है तौप फोर नंबर कोशन है और एंगजेव की धार्मिक जीहां दोस्तों और अंगजेब की धार्मिक नीती की विवेचना करना है क्या करना है और अंगजेब की धार्मिक नीती की विवेचना करना है अब आते हैं टॉप फाइब नंबर कोसन जो कि आपके सामने है रहा तो इसके बारे में दोस्तो टॉप फाइब में कोसन लिखे हैं अकबर के दिन ए इलहाई से आप क्या समझते हैं ब्याख्या किज़े दोस्तों जो कि आप कोस्टन पड़े ही होंगे और जानते भी होंगे तो अकबर के दिन ए इलहाई से आप क्या समझते हैं उसका विश्तार पुर्बक लिख दीजिएगा और कोई भी दिक्कत हो रहा है तो नीचे कमेंट कीजा ये था अनर्स पेपर टीन हीस्टोरी का अनर्स पेपर टीन का टॉप फाइब लेकर आजाओंगा दोस्तो ठीके तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ अब तक के लिए जै हिंद जै भारत